भारत के कई लोग पनीर को चाहने वाले हैं, वो वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, लेकिन पनीर तो हर किसी को पसंद होता है। शायद ही ऐसा कोई होगा जो पनीर को ना कहे। वैसे तो पनीर कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर होता है, इसलिए डॉक्टर भी उसे खाने की सलाह देते हैं। दोस्तों, पुराने ज़माने में भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, क्योंकि तब यहाँ दूध दही की नदियाँ बहा करती थी और भारतीय खाद्य पदार्थों में दूध, दही और मक्खन को विशेष महत्व है। भारत में कोई भी त्योहार या शादी हो, पनीर के सिवाय तो पूरी ही नहीं होती। लेकिन क्या कभी आपके जहन में यह सवाल आया है कि आखिर आपके पसंदीदा पनीर की खोज कैसे हुई? तो चलिए आज हम आपको बताते हैं। दोस्तों, Gajab News में आप सभी का स्वागत है। आपको याद दिला दे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही रोचक वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, पनीर की खोज कैसे हुई, इसकी भी एक रोचक कहानी है। पनीर की खोज भारत में हुई या विदेश में, यह भी जानना जरूरी है। इतिहास को जानने वाले बताते हैं कि पनीर की खोज सत्रहवीं शताब्दी में भारत के बंगाल में हुई। दूध में साइट्रिक एसिड की प्रक्रिया कर उससे पनीर बनाने की खोज उस वक्त पोर्तुगीजों ने की। उसके बाद बंगाल में दूध को फाड़कर पनीर बनाने का चलन प्रारंभ हुआ। पनीर को हिंदी में छेना भी कहा जाता है, लेकिन आपको बता दें, पनीर यह एक पर्शियन शब्द है। तब विदेश में इसे चीज के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसे कॉटेज चीज कहा जाता है। तो दोस्तों, पनीर की खोज भारत में हुई और भारतीयों को पोर्तुगीजों ने इसकी कला सिखाई, ऐसा कहा जा सकता है। कई इतिहासकारों ने पनीर की खोज विदेश में हुई ऐसा कहने की कोशिश की है, लेकिन मुगल सम्राट अकबर के जमाने के अकबरनामा इस किताब में पनीर का जिक्र आता है। इसके सिवाय ईस्वी सन पूर्व सातवें और आठवें शताब्दी में लिखे गए चरक संहिता इस आयुर्वेद के ग्रंथ में भी पनीर का जिक्र आता है, जिसमें पनीर को तकराकू चीर का कहा गया है, जिसका मतलब होता है उबलते दूध में कुछ द्रव डालकर उसे फाड़कर बनाया गया पदार्थ। दोस्तों, आज के ज़माने में भारत में बड़े पैमाने पर पनीर का इस्तेमाल किया जाता है। पनीर से बने कई पदार्थ बनाए जाते हैं। इतना ही नहीं, मिठाइयों में भी पनीर का बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है। लेकिन आपको बता दें, यदि हम पनीर का ज़्यादा सेवन करते हैं तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की भी संभावना होती है। तो दोस्तों, अगर आपको पनीर खाना पसंद है तो उसे ज़रूर खाइए, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नहीं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और आपके यहाँ पनीर को अगर कई और नाम है तो वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।